पॉकिमोन वर्ल्ड में 40 से भी ज्यादा रीजिनल फॉर्म पॉकिमोन है और आज हम हर एक टाइपिंग से बेस्ट और स्टॉंगेस्ट रीजिनल फॉर्म पॉकिमोन को देखेंगे वीडियो स्टाट करने से पहले यहाँ पर रीजिनल फॉर्म पॉकिमोन के न्यू एवलुशन भी इंक्लूडेड होंगे अगर एक पॉकिमोन को एक टाइपिंग में सेलेक्ट किया गया है तो उसको रिपीट नहीं किया जाएगा तो हाँ वीडियो को लाइक करना मत भूलना चैनल को सब्सक्राइब करके बैल ऐकन को अल पे सेट कर देना अब वीडियो को स्टाट करते हैं लेस्ट गेस्ट स्टाटेड स्टार्ट करते हैं नॉर्मल टाइपिंग के साथ यह पोकिमोन वर्ट के सबसे बेसिक टाइपिंग है नॉर्मल टाइब का सबसे बेस्ट रीज़नल फॉर्म होगा जोरवार्ग यह अपने बेस्ट फॉर्म में प्योर डाक टाइब का होता है नेक्स टाइपिंग है फायर टाइप, फायर टाइप का सबसे स्ट्रॉंग रिजनल फॉर्म पोकिमोन होगा टाइफ लोजन ये जेनरेशन टू यानि के जोटो रिजनल का एक फायर टाइप स्टार्टर पोकिमोन है आगे जाके ओल्ड सिनो यानि की हिसुई में इसको भी एक रिजनल फॉर्म मिलता है जो कि ता हिस्टु यानि टाइफ लोजन जहांपर इसके डिजाइन चेंज हो जाती है और ये एक प्यॉर फायर टाइप पोकिमोन से फायर और घोस टाइप पोकिमोन बन जाता है नेक्स्ट टाइप है डार्क टाइप डार्क टाइप का सबसे बेस्ट रिजनल फ़र्म पोकिमॉन होगा जैब डोस ओरिजनली एक इलेक्ट्रिक और फ्लाइंग टाइप का लेजन्डरी पोकिमॉन था जेनरेशन वन कैंटो रिजन से पर आगे जाएके जैनेट गलार में ये दूसरा लेजन्डरी पोकिमॉन बनता है जिसको रेजनल फॉर्म मिला था जो कि था गलारियन जैब डोस ये फाइटिंग और फ्लाइंग टाइप का काफी जादा स्ट्रॉंग पोकिमॉन है नेक्स टाइपिंग है वाडर टाइप वाडर टाइप का बेस्ट रिजनल फॉर्म पोकिमॉन होगा सेमूरॉट ये एक वाडर टाइप का स्टार्टर पोकिमॉन है जैन फाइ यूनोवा आगे जाके ओल्ट सिनो यानि की हिस्वी रिजन में इसको भी एक रिजनल फॉर्म मिलता है जो कि ता हिस्वी यान सैमूरोड जहां पर इसकी टैपिंग वाटर और डाक टाइप हो जाती है यह वाटर टाइप का स्टॉंगेस रिजनल फॉर्म होगा आगे बढ़ते हैं फ्लाइंग टाइप के तरफ फ्लाइंग टाइप का स्टॉंगेस रिजनल फॉर्म पोकिमॉन होगा ब्रेवियरी एक नॉर्मल और फ्लाइंग टाइप का पोकिमॉन है जेनरेशन फा यूनोवा रिजन से बटागे जाके ओल्ट सिनो यानिकी हिस्वी में इसको भी एक रिजनल फॉर्म मिलता है जो किता हिस्वी और ब्रेवियरी यहां पर इसकी टाइपिंग चेंज होकर साइकिक और फ्लाइंग टाइप बन जाती है ग्रास टाइप यहां का सबसे स्ट्रॉंग पोकिमॉन होगा डेसीडवाइड डेसीडवाइड अपने ओरिज पोईजन टाइप पोईजन टाइप का सबसे स्ट्रॉंग रिजनल फॉर्म पोकिमॉन होगा स्नीजलर इसका प्री एवलुशन स्नीजल है जो कि डार्क और आइस्टाइप पोकिमॉन है जेन टू जोटो रिजन का बट आगे जाके हिस्वी रिजन में इसको एक रिजनल जो कि एक फाइटिंग और पोईजन टाइप पोकिमॉन है आगे बढ़ते हैं इलेक्ट्रिक टाइप के तरफ यहां का सबसे स्ट्रॉंग रिजनल फॉर्म पोकिमॉन होगा गोलम गोलम एक कैंटो का पोकिमॉन है जहां पर इसकी टाइपिंग रॉक और ग्राउन टाइप बटागे जाके अलूला रिजन में इसको एक रिजनल फॉर्म मिलता है जो कि था अलूलन गोलम यहां पर इसकी टाइपिंग बिल्कुल अपोजिट हो जाती है जो कि है रॉक और इलेक्ट्रिक टाइप यह काफी अच्छी टाइपिंग है जिससे यह काफी स्ट्रॉंग पो वॉल्व होता था बट गलारियन यमास की वॉल्व हो सकता है रनरीगर्स में जो कि एक ग्राउंड और घोसाइप का पोकीमॉन है नेक्स्ट है साकिक टाइप साकिक टाइप का सबसे स्ट्रॉंग रिजनल फॉर्म पोकीमॉन होगा आर्टी कूनो यह थर्ड और लास्ट ले आगे बढ़ते हैं रॉक टाइप के तरफ रॉक टाइप का सबसे स्ट्रॉंग रिजनल फॉर्म पोकीमॉन होगा आर्कनाईन यह एक प्यॉर फायर टाइप का पोकीमॉन है जेनरेशन वन कैंट और इजन से बटागे जाके इसको ओल्ड सिनो यानिके हिस्वी रिजन में हि नेक्स्ट टाइप पे आइस टाइप आइस टाइप का सबसे स्ट्रॉंग रिजनल फॉर्म पोकीमॉन होगा मिस्टर राईम इसका प्री आव विलूशन है मिस्टर माइम जो की साइकिक और फैरेट टाइप का पोकीमॉन है जेनरेशन वन कैंटो रिजन से बटागे जाके 8 गलार में इसको एक traditional form मिलता है जो कि ता गुलारियन ליion यहां पर इसकी typing आईजिव और psychic type हो जाती है साथ में इसको एक new evolution भी मिल जाता है गलारियन Hani मिस्टर माइ में लेवल 42 पर जाकर evolve हो सकता है मिस्टर ुप जो की एक आइजिव और psychic type pokemon है यह दिखने में उतना जैन वन तो का पोकिमोन है जिसकी टाइपिंग साइक और ग्राइप है बटागे जाके जैनरेशन सेवन अलूला रिजन में इसको एक अलूलन फ़र्म मिलता है जोकि अलूलन एक्जेकिटर और इसकी हैट काफी ज़दा बढ़ जाती है क्योंकि अलूला रिजन में अच्छी स हैं बलकि एक प्योर ड्रागन टाइप की सूडो लेजेंडरी पोकिमोन है जेन 6 कैलोस रीजन से आगे जाके ओर्ट सिनो याने की हिसु रीजन में इसको एक रीजनल फॉर्म मिलता है जो कि है हिसु यान गूडरा जहां पर यह एक स्टील और ड्रागन टाइप पोकिमोन बन सुडो लेजेंडरी पोकिमोन लेजेंडरी के टक करके होते हैं जिससे आप लोग इसके पावर का अंधाजा लगा सकते हो तो यह स्टॉंग स्टील टाइप पोकिमोन होगी नेक्स टाइप एक घोस टाइप गोस टाइप का सबसे स्टॉंग रीजनल फॉर्म पोकिमोन होग हमारी अगली और लास्ट टाइपिंग है फैरी टाइप, फैरी टाइप के सबसे स्ट्रॉंग रिजिनल फॉर्म पोकीमोन होगी नाइन टेल्स, नाइन टेल्स सबसे आइकोनिक रिजिनल फॉर्म पोकीमोन है, और रिजिनल ये एक प्यॉर फार टाइप पोकीमोन थी जैन वन कैंटो की बटागे जाके जनरेशन 7 अलूला रिजन में इसको एक आइस और फेरी टाइप का रिजनल फॉर्म मिलता है जो की अलूला 90 यह तब इवल्व होती है जब आप अलूला वल्फिक्स के उपर आइस टोन का यूज करते हो वेल्ट हो गैस यही तो आज के इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो लाइक करना मत भूलना साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओल पे सेट कर देना एंड हाँ दुबारा मिलेंगे एक और ऐसे वासम वीडियो के साथ अंटिल और पीस ओट